मुझसे जुड़ने के लिए आप जुड़िए national khabar से। national khabar में ही आप सबसे पहले मेरे नए रिसर्च, मेरे नए टेक्निक्स, मेरे नई बुक की लॉन्चिंग, मेरे नए इवेंट्स के बारे में आपको जानकारी मिलती है और मिलती रहेगी। तो आप national khabar को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें।
सो, uh, जैसे कि uh, हम यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद हैं और नेताजी सुभाष चंद्र बोस के इस ख़ास जयंती पर जो है ये पूरा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया गया है, ये प्रेस रिलीज़ है और uh, मेरे साथ जो हैं अभी Sevyam HIIMS के ओनर भी मौजूद होंगे। सर, सबसे पहले welcome है हमारे चैनल पर।
Thank you so much.
और uh, मुझे इस ख़ास जो ये प्रोग्राम है इसके बारे में कुछ जानकारी दीजिएगा। जैसे हेल्प जो बुक है आज रिलीज़ होने वाली है, तो इसके पीछे क्या कारण है?
जैसा डॉक्टर साहब के ये प्रोटोकॉल है, अगर हेल्प जो निकाला इन्होंने, ये इमरजेंसी प्रोटोकॉल है जिसको अपन घर पे कैसे मैनेज कर सकते हैं उसके बारे में है।
जी। और जैसे Sevyam HIIMS के बारे में अगर मैं जानकारी लूँ तो Sevyam HIIMS में किस तरीके के पेशेंट्स आ रहे हैं, किस तरीके के प्रॉब्लम्स के पेशेंट ज़्यादा आ रहे हैं?
Sevyam HIIMS के अंदर किडनी के पेशेंट बहुत ज़्यादा हैं और उसके अलावा हार्ट पेशेंट्स बहुत हैं और लिवर की भी ऐसे सभी केसेस हैं।
जी।
इनफैक्ट आज की तारीख में हम देखें तो कैंसर पेशेंट भी काफ़ी बढ़ गए हैं हमारे पास आने के अंदर।
अच्छा।
और रूटीन जो पेशेंट लाइफ स्टाइल डिजीज़ जिसको बोलते हैं, Diabetes और ब्लड प्रेशर, उसकी तो कोई लिमिट ही नहीं है, बहुत पेशेंट्स आते हैं हमारे पास।
जी। आखिर इसके पीछे कारण क्या है कि इतनी तेज़ी से ये सभी बीमारियां बढ़ती जा रही हैं, Diabetes, किडनी या कोई भी और?
खान पीन है, स्ट्रेस लेवल बहुत ज़्यादा है, हमारा बॉडी का मूवमेंट बिल्कुल नहीं है।
हम्म, बिल्कुल।
जो डॉक्टर विश्वरूप के पांच प्रोटोकॉल जो देते हैं कि वो होने चाहिए, time as medicine, food as medicine, heat as medicine, gravity as medicine, इन सब चीज़ को अगर हम फॉलो करते हैं तो नहीं होते हैं।
बिल्कुल। hmm.
तो हमारी कोशिश यही थी कि उनका लाइफ स्टाइल इतना बदल दिया जाए कि ये प्रॉब्लम ना हो।
बिल्कुल, तो लाइफस्टाइल बदलने का का प्रोसेस क्या है, क्या-क्या चीज़ें आप बदलते हैं Sevyam में?
Sevyam में इन सब पांचों चीज़ों के अलावा माइंड पे हम लोग काफ़ी ज़्यादा वर्क करते हैं और खाने पे है, इम्पोर्टेंट है, क्योंकि लोग हम जो मिलेट्स की डाइट देते हैं तो कई बार लगता है कि यार ये तो रेगुलर में नहीं खाई जा सकती है, तो उसके लिए कुकिंग क्लासेस होती हैं।
जी।
हज़ारों डिशेस हमने क्रिएट की हैं, बताते हैं उनको, रेगुलर बुलाते हैं, तो एकदम नॉर्मल फूड की तरह खाना खाया जा सकता है। उनको जब आता है, समझ में आ जाता है तो लगता है कि एकदम बहुत अच्छे से सही हो रहे हैं, हमें कोई दिक्कत ही नहीं आ रही इसके अंदर।
बिल्कुल। कितने परसेंट जो पेशेंट हैं वो ठीक होते हैं?
आ, मैं एज्यूम कर रहा हूँ अराउंड सेवेंटी एटी परसेंट लोग ठीक होते हैं, बीस तीस परसेंट वो लोग होते हैं जो डाइट को फॉलो नहीं करते। इसके लिए हमारा पूरा सिस्टम प्रोसीजर बना हुआ है कि हम उनको फॉलोअप में रखते रखते हैं। शुरुआत में हम लोग रेगुलर डेली बेसिस पे फॉलो रहता है, फिर वीकली बेस पे जाते हैं। जब सब कुछ होता है तो धीरे धीरे उनको मंथली हम कांटेक्ट करते हैं और आफ्टर तीन महीने के अंदर हमारे एक प्रोसेस बनाए कि तीन दिन के हम लोग बुलाते ही हैं कि कहीं वो मिसिंग है तो उसको वापस से उनको ठीक करते हैं हम लोग उसको।
हम्म। अच्छा, क्या Sevyam में इमरजेंसी को भी हैंडल किया जा सकता है?
आ, हैंडल करते हैं हम लोग इमरजेंसी के अंदर। वहाँ पे पूरा इस ढंग का सेटअप बना हुआ है कि इमरजेंसी को डील किया जा सकता है।
ठीक है। अभी
वहाँ पे हमारे पास कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर वगैरह पूरी एलोपैथिक भी टीम रहती है, जो एक बार ज़रूरत हो तो मैनेजमेंट किया जा सकता है।
हम्म हम्म। ओके, जैसे Sevyam HIIMS Jaipur में है तो सिर्फ जयपुर के आसपास के लोग आते हैं या फिर out of Jaipur, out of Delhi या कहीं और से?
हाँ, सब दूर के हमारे पास गुजरात से भी, हाँ ये साउथ से भी, इवन नेपाल से, बांग्लादेश से भी पेशेंट आते हैं हमारे पास।
पैन इंडिया से भी। हम्म ओके।
राजस्थान के तो हैं ही हैं जो आते ही आते हैं वहाँ पे।
हम्म ओके, सो कौन से राज्य में सबसे ज़्यादा कौन सी प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है? ये तो डिपेंड करता है।
डिपेंड वैसे देखा जाता है तो गुजरात में बहुत ज़्यादा है प्रॉब्लम है, महाराष्ट्र में भी है।
हम्म, किस टाइप की प्रॉब्लम?
किडनी से रिलेटेड बहुत ज़्यादा इशू है, किडनी के बहुत ज़्यादा पेशेंट हैं और उनको अभी तक एक ही मैसेज दिया जा रहा है एलोपैथी के अंदर कि वो तुम ठीक नहीं हो सकते, तुम्हारे को जीवन भर डायलिसिस पे या ट्रांसप्लांट पे आना ही पड़ेगा।
ठीक है। हम्म।
और वो देखते हैं, इस चीज़ को फॉलो करते हैं तो रिज़ल्ट मिलता है, तो एक, एक आस बन जाती है, एक गुस्सा हो जाता है और जहाँ भी वो लैक करता है उसको हम पकड़ने के लिए तैयार रहते हैं।
जी।
और यही है कि Sevyam HIIMS के अंदर इतने अच्छे हम रिज़ल्ट दे पा रहे हैं। आज जो कई जने चैलेंज करते हैं तो हमारा क्रिएटिनिन लेवल है जो आज की तारीख में नॉर्मल है, उनका ई जी एफ आर भी काफ़ी नॉर्मल हो चुका है, 90 प्लस हो चुका है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म।
ऐसे काफ़ी पेशेंट्स हैं जो एकदम ठीक हो चुके हैं।
ठीक है। Okay, thank you so much sir.
Thank you.